जय हिंद दोस्तों, मैं नवीन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सब एकदम अच्छे हैं, एकदम बेहतरीन हैं। एक बार आप सारे प्यारे दोस्त बताएंगे आप सब कैसे हैं। और प्यारे बच्चे, नीचे एक छोटी सी वीडियो शूट हो रही तो उसके चक्कर में मैं दस मिनट लेट हो गया, उसके लिए रियली सॉरी। तो प्यारे बच्चे, हम पहुंच चुके हैं, अभी मैं भाग के आया हूं, तुम लोग <laughs> ये महसूस कर सकते हो। तो हम दसवें प्रैक्टिस सेट पर पहुंच चुके हैं प्यारे बच्चे। क्वेश्चंस का एक बहुत अच्छा सा कलेक्शन जिसको हम प्यारे बच्चे सीखते हुए आगे बढ़ रहे हैं। आज फिर से इतना ही शानदार सेट आप लोगों के सामने है और पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है प्यारे बच्चे, <laughs> निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक ग्रंथ कहलाता है? जो सबसे पूर्वकालिक ग्रंथ हो, यानी कि जैन साहित्य की हम बात कर रहे हैं प्यारे बच्चे। किसकी बात कर रहे हैं? जैन लिटरेचर की हम बात कर रहे हैं, यानी जैनों का जो साहित्य लिखा गया उस जैन साहित्य में सबसे पहला या सबसे पूर्वकालिक हम कहें तो कौन सा ग्रंथ है? तो क्या आंसर आएगा आप लोगों का, बोलेंगे एक बार। तो भैया अगर हम जैन साहित्य की बात करते हैं तो सबसे पहले इसमें लिखा गया था आपका क्या, बारह अंग नहीं जी, बारह उपांग नहीं जी, चौदह पूर्व को सबसे पहले लिखा गया है। ये बात हमेशा याद रखेंगे, किसको? चौदह पूर्व को सबसे पहले लिखा गया। बारह अंग क्या है? दरअसल में प्यारे बच्चे जो जैन साहित्य है उसको क्या कहते हैं? कई बार एसएससी ने क्वेश्चन पूछा है जैन साहित्य को क्या कहा जाता है, तो आप कहेंगे जैन साहित्य को आगम कहा जाता है। क्या बोलते हैं इसको? जैन साहित्य को आगम कहते हैं। जो जैन लिटरेचर है उसको आगम कहते हैं। आपसे कभी भी पूछे इनकी संख्या कितनी है तो याद रख लेना इनका जो नंबर है ये संख्या में है छियालीस। कितने? छियालीस। तो क्या बोलेंगे? जो जैन आगम है, जो जैन साहित्य है, उस आगम की संख्या कितनी बताई गई है? छियालीस। छियालीस किस तरह से है? बारह तो अंग हो गए, ठीक है, बारह क्या हो गए? बारह उप, उपांग हो गए प्यारे बच्चे, और दस हैं आपके प्राकीर्ण ग्रंथ। क्या बोलोगे? दस आपके प्रकीर्ण ग्रंथ हैं, ठीक है, और छह इसमें प्यारे बच्चे आपका छेद सूत्र है, बड़ी आसानी से याद कर सकते हैं। बारह अंग, बारह उपांग, दस प्रकीर्ण ग्रंथ, छह छेद सूत्र हैं और चार हैं इसमें मूल सूत्र। क्या बोलोगे? चार मूल सूत्र हैं और दो क्या हैं प्यारे बच्चे, वो स्वतंत्र ग्रंथ हैं। क्या है? दो क्या हैं आपके स्वतंत्र ग्रंथ हैं। तो यहां से समझेंगे प्यारे बच्चे क्या क्वेश्चन पूछ सकता है आप लोगों से। क्वेश्चन पूछता है जैन साहित्य में छेद सूत्रों की संख्या कितनी है। जैसे हमारे यहाँ वेदांग कितने हैं तो आप कहेंगे भैया वेदों की संख्या चार है, यहाँ मूल सूत्रों की संख्या कितनी है? चार है। जैसे भारतीय जो प्यारे बच्चे दर्शन है उसमें छह क्या है? वेदांग है, यहाँ छह छेद सूत्र है। दस क्या है? प्रकीर्ण ग्रंथ है, बारह अंग, बारह उपांग। इस तरह से कुल इनको आप जोड़ेंगे तो कितना बनेगा नंबर? छियालीस बनेगा, ठीक है। ये हमेशा आप लोगों को याद रखना है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, सर एडविन एर्नाल्ड की पुस्तक द लाइट ऑफ एशिया आधारित है। द लाइट ऑफ एशिया, जिसको हिंदी में हम कहते हैं प्यारे बच्चे एशिया का प्रकाश पुंज। क्या बोलते हैं? एशिया का प्रकाश पुंज।
एशिया का प्रकाश पुंज ये किस पर आधारित है, बोलेंगे एक बार। दिव्यावदान, ये बौद्ध धर्म के कुछ ग्रंथ हैं प्यारे बच्चे। ललित विस्तार पर, सुत पिटक पर या अभिधम्म पिटक पर, क्या बोलोगे भैया जी? ये सुत नहीं, सॉरी सुत पिटक नहीं, ललित विस्तार पर। सुत पिटक को तो हम बोलते हैं प्यारे बच्चे एनसाइक्लोपीडिया, क्या बोलते हैं? एनसाइक्लोपीडिया ऑफ बौद्ध धर्म। क्या बोलेगा आपसे? एनसाइक्लोपीडिया ऑफ बौद्ध किसको कहा जाता है? एनसाइक्लोपीडिया ऑफ बौद्ध कहा जाता है प्यारे बच्चे आपका किसको? सुत पिटक को। अगर आपसे पूछे कभी भी द लाइट ऑफ एशिया किस पर आधार है, तो एक बौद्ध ग्रंथ है ललित विस्तार, इस पर आधारित है। अब हम बात करेंगे महात्मा बुद्ध की। तो प्यारे बच्चे महात्मा बुद्ध जी के बारे में आपको कॉमन चीजें पता होनी चाहिए, तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा एक बार, आप मुझे बताएंगे जो महात्मा बुद्ध थे प्यारे बच्चे, इनका जन्म कब हुआ था? महात्मा बुद्ध का जो जन्म हुआ था कब हुआ था? तो अगर हम बात करते हैं इनके जन्म की, तो आप कहेंगे पाँच सौ तिरासी बीसी में इनका जन्म हुआ। ठीक है, कहां पर जन्म हुआ था? लुम्बिनी में। कहां पर जन्म हुआ है प्यारे बच्चे? लुम्बिनी में इनका जन्म हुआ। और इनका महापरिनिर्वाण जिसको हम मृत्यु कहते हैं वो कब हुआ था? तो आप कहेंगे भैया चार सौ, सॉरी पाँच सौ तिरासी लिख रहा था मैं इसे, पाँच सौ तिरसठ, क्या बोलेंगे? पाँच सौ तिरसठ बीसी में। और चार सौ तिरासी बीसी में क्या हुआ प्यारे बच्चे? कुशीनगर में। क्या बोलोगे? कुशीनगर में इनका महापरिनिर्वाण हुआ है। ठीक है, तो महात्मा बुद्ध के बारे में ये बात होगी। महात्मा बुद्ध से प्यारे बच्चे क्वेश्चन पूछा जाता है, इनको किन किन नामों से जाना जाता है? तो अन्य नाम इनके क्या क्या हैं? एक तो तथागत इन्हीं को कहते हैं, क्या बोलते हैं? तथागत इन्हीं का नाम है प्यारे बच्चे। शाक्य सिंह इन्हीं का नाम है। अच्छा मैं आपसे पूछूं इनको शाक्य सिंह क्यों कहा जाता है? तथागत हो गया इन्हीं का नाम। इन्हीं का नाम प्यारे बच्चे सिद्धार्थ है, क्योंकि महात्मा बुद्ध तो ये बाद में हुए। और लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसको जाना जाता है? लाइट ऑफ एशिया के नाम से किसको जाना जाता है? वो महात्मा बुद्ध को जाना जाता है। ठीक है, ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। बोलेंगे भी सही उत्तर आया, शाक्य वंश के थे इसलिए इनको शाक्य सिंह कहते हैं। तो कौन सा वंश था इनका? शाक्य वंश था, यानी पिता की तरफ से। क्या बोलोगे? शाक्य वंश किसकी तरफ से था? इनके पिता का नाम था शुद्धोधन, और शुद्धोधन की तरफ से इनका वंश था शाक्य वंश। लेकिन मैं पूछूं आपसे प्यारे बच्चे, जो मातृवंश था इनका, माता की तरफ से कौन सी वंश से ये संबंध रखते थे? एक बार बोलेंगे। तो माता की तरफ से आपको पता होना चाहिए, इनकी जो माता थी महामाया, वो कौन से वंश की थी? कोलीय वंश की थी। कौन से वंश की? कोलीय वंश की थी इनकी माता। ठीक है जी। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनता है, इन्होंने प्यारे बच्चे मुक्ति का मार्ग कौन सा बताया महात्मा बुद्ध ने? तो मुक्ति मार्ग इन्होंने बताया है आपका अष्टांगिक मार्ग। क्या बोलोगे? अष्टांगिक मार्ग। क्या बताया इन्होंने? अष्टांगिक मार्ग बताया है। किससे? मुक्ति का मार्ग। क्या बोला था इन्होंने? चार आर्य सत्य बताए, दुख है, दुख का कारण है, दुख का निराकरण भी है। तो लोगों ने पूछा दुख का निराकरण क्या है, तब इन्होंने बोला दुखों से मुक्ति पाने का जो मार्ग है वो अष्टांगिक मार्ग है। ठीक है, आगे।
वर्ष 1918 की अहमदाबाद मिल हड़ताल के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ये जो प्यारे बच्चे कुछ स्टेटमेंट दिए हुए हैं इनके बारे में पढ़ेंगे और बताएंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया, भुवन बिष्ट एकदम से सही उत्तर देते हुए, नवीन सर की छोटी बहन निधि त्रिपाठी जी, अभिषेक यादव, बहुत शानदार, बिल्कुल ले सकते हैं अंकित पांडे जी क्लास आप। तो क्या बोलेंगे, यह कार्य के घंटे के संबंध में कामगारों, कामगारों मतलब मजदूरों एवं यूरोपीय मिल मालिकों के बीच विवाद से संबंधित था। नहीं, काम के घंटे का कोई विवाद था ही नहीं। गांधी जी ने कामगारों को हड़ताल पर जाने की सलाह दी। हाँ जी, हड़ताल पर जाने के लिए गांधी जी ने कहा, तो क्या सत्य है? केवल दो। अच्छा भैया, काम के घंटों की बात नहीं थी तो फिर बात किस बात की थी? तो याद रख लेना, बात थी प्यारे बच्चे, ये जो आंदोलन चला है अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन, दरअसल में 1917 में चंपारण जब गांधी जी इसमें सफल हो गए तो गांधी जी की प्यारे बच्चे इमेज बनी। तो गांधी जी की जब इमेज बनी तो दरअसल में क्या था, अहमदाबाद में, अहमदाबाद में प्लेग बीमारी फैली हुई थी। क्या फैली हुई थी? प्लेग बीमारी फैली हुई थी। और प्लेग बीमारी में जो लोग काम कर रहे थे तो मजदूरों को मिलता था प्लेग बोनस। क्या बोलेंगे? मजदूरों को मिलता था प्लेग बोनस। और कंपनियों ने कहा कि बोनस देंगे 50%, लेकिन बाद में क्योंकि विश्व युद्ध खत्म हुआ था तो इस बोनस को देने से प्यारे बच्चे इनकार कर दिया गया। जो प्यारे बच्चे ये अहमदाबाद में मांगे उठी तो इस मांग को किसने उठाया, ये बड़ा महत्वपूर्ण काम है, ध्यान से देखना। अहमदाबाद में जो ये मांग उठी थी प्यारे बच्चे, याद रख लेना, गांधी जी को जो बुलावा दिया अहमदाबाद, गांधी जी को, गांधी जी को बुलावा दिया किसने, बताएंगे आप? गांधी जी को किसने आमंत्रित किया था? तो बुलावा दिया था अंबालाल साराभाई की बहन थी, अंबालाल जो एक उद्योगपति थे, अंबालाल साराभाई की बहन, क्या बोलेंगे? इनकी बहन का क्या नाम था, क्या आप जानते हैं? तो इनकी जो सिस्टर थी प्यारे बच्चे, उनका नाम था अनुसुईया बेन। क्या बोलोगे? अनुसुईया बेन ने गांधी जी को बुलावा दिया और कहा आप यहां पर आकर के इन मजदूरों की बात को उठाएं। ठीक है, गांधी जी ने ऐसा किया और बात हुई क्या आपका पंद्रह मार्च, पंद्रह मार्च 1518 को आंदोलन शुरू हो गया। ठीक है, अच्छा तो भैया 50% मांग रहे थे, क्या दिया? तो आप कहेंगे नहीं। उन्होंने कहा हम 20% देंगे, और 20% किसने कहा? आपका आपका जो वहां की आपकी मिल थी। और मजदूर मांग रहे थे 50%, गांधी जी ने कहा कि आप लोग अपना अनशन शुरू करो और मांग मनवाएंगे। तो 35% बाद में क्या हो गया था, मंजूर हो गया था। ये बात आप लोगों को याद रख लेनी है। अच्छा, अब यहां से जो परीक्षा में जुड़े हुए फैक्ट है वो कौन से पूछे जाते हैं, बड़े ध्यान से सुनिए।
एक तो अंबालाल साराभाई बहुत इंपॉर्टेंट नाम है, क्योंकि इनसे प्यारे बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में एक क्वेश्चन पूछा गया है कि गांधी जी कौन से आश्रम में रहते थे, जानते हैं आप? तो आप कहेंगे भैया हाँ हमने नाम सुना है, साबरमती आश्रम। तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा साबरमती आश्रम कब स्थापित हुआ था? साबरमती आश्रम प्यारे बच्चे जो 1917 में बना, ठीक है। इसके लिए जो प्यारे बच्चे पैसा दिया था, जो धन दिया था, वो किसने दिया था? वो अंबालाल साराभाई ने दिया, पहली चीज। दूसरी चीज प्यारे बच्चे इसके प्रभाव क्या पड़ते हैं आपका, तो याद रख लेना जब गांधी जी ने बुलाया, गांधी जी को बुलाया गया, तो ये गांधी जी का पहला पहला आमरण अनशन था। क्या बोलोगे? पहला आमरण अनशन था। गांधी जी ने कहा कि अन्न जब खाया जाएगा जब ये मांगे स्वीकार कर ली जाएंगी, इसीलिए इसको गांधी जी की पहली भूख हड़ताल भी हम कहते हैं। गांधी जी ने पहली बार भूख हड़ताल का प्रयोग कब किया था? तो क्या बोलेंगे, कब किया था जी? आपका अहमदाबाद मिल मजदूर जो हड़ताल थी इसके दौरान किया गया था, ठीक है। इतनी बात में कोई दिक्कत, कोई परेशानी? बोलेंगे एक बार। अच्छा, यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और क्या बन सकता है? अंबालाल साराभाई हो गए, साबरमती आश्रम हो गया, पहला आमरण अनशन हो गया यहां पर। हाँ, तो प्रभाव क्या क्या पड़े? नंबर एक, एक तो कभी आपसे पूछे अहमदाबाद, कई बार पूछा गया, यूपीपीसीएस लास्ट ईयर ही पूछा गया। अहमदाबाद मिल, जो प्यारे बच्चे अहमदाबाद की मिल थी, मिल या बोले तो हम, हाँ अहमदाबाद मिल टेक्सटाइल, नहीं कुछ और था, मैं नाम थोड़ा भूल रहा हूं, हाँ याद आ गया। क्या बोलेंगे? अहमदाबाद, अहमदाबाद लेबर, क्या बोलोगे? अहमदाबाद प्यारे बच्चे जो लेबर टेक्सटाइल एसोसिएशन थी, क्या बोलोगे? लेबर टेक्सटाइल एसोसिएशन, ये कब बनी? आपसे कभी पूछे तो आप कहना ये बनी थी भैया जी कब? आपका 1918 में, इसी आंदोलन के बाद में। एक दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है, गांधी जी ने ट्रस्टीशिप का सिद्धांत कब दिया? क्या बोलोगे? ट्रस्टीशिप का सिद्धांत कब दिया? तो गांधी जी ने इसी प्यारे बच्चे आंदोलन के बाद में ट्रस्टीशिप का सिद्धांत दिया था। ये थ्योरी ऑफ ट्रस्टीशिप क्या है भैया? तो मैं आपको बता दूं, ट्रस्टीशिप के सिद्धांत से मतलब था, गांधी जी ने कहा जो लोग ये कंपनी चलाते हैं, जो मिल चलाते हैं, इनका ये नैतिक कर्तव्य बनता है कि अपने मजदूरों का ये ख्याल रखें। तो मजदूरों का ख्याल रखा जाए, इसके लिए ट्रस्टीशिप का सिद्धांत लाया गया। कोई दिक्कत? बोलेंगे भाई एक बार। कोई परेशानी? बोलेंगे भाई एक बार। तो क्या बोलेंगे? 15 मार्च 1918, 15 मार्च 1918 में ये प्यारे बच्चे आपका आंदोलन शुरू हुआ था। आगे चलेंगे। हाँ 1918 ठीक है, <laughs> 1918 एकदम ठीक है। आगे आएंगे। पृथ्वी की क्षितिज के समानांतर घेराव करने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती? पृथ्वी के क्षितिज के समानांतर रेखाएं क्या कहलाती हैं? क्या बोलेंगे? What are the imaginary lines Encircling the earth parallel to the horizon called, क्या बोलेंगे उनको? लैटिट्यूड हम कहते हैं। क्या बोलते हैं इनको हमेशा? इनको हम कहेंगे लैटिट्यूड। तो क्या बोलेंगे प्यारे बच्चे? और ये कौन सी रेखाएं होती है? ये पड़ी रेखाएं हैं। क्या बोलोगे? पड़ी रेखाएं हैं। और जो खड़ी रेखाएं हैं उनको क्या बोलते हैं हम? खड़ी रेखाओं को प्यारे बच्चे हम बोलते हैं आपका देशांतर। ठीक है, ये बात कभी भी गलत आपकी नहीं होनी चाहिए। मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा प्यारे बच्चे। अगर हम पृथ्वी की, अर्थ की बात करते हैं तो प्यारे बच्चे ये कितनी डिग्री लाइन है बोलेंगे एक बार, कितने डिग्री लाइन है? तो आप कहेंगे भैया ये तो हो गई जीरो डिग्री लाइन। तो क्या बोलूंगा मैं आपसे पूछना चाह रहा हूं, कुल अक्षांश रेखाएं कितनी हैं? जो प्यारे बच्चे कुल आपकी लैटिट्यूड्स हैं उनकी क्या नंबर है, कुल अक्षांश रेखा कितनी होती हैं? तो क्या बोलेंगे आप? कहेंगे भैया नब्बे प्लस नब्बे और प्लस एक, यानी कि कुल मिलाकर के एक सौ इक्यासी होती हैं। क्या आएगा आंसर? एक सौ इक्यासी। कैसे जी? ध्यान से समझना। तो यहां प्यारे बच्चे आपका एक डिग्री लाइन होती है, कितना? एक डिग्री। इसी तरह ऊपर बढ़ते रहेंगे तो साढ़े तेईस डिग्री ये कर्क रेखा होती है, साढ़े तेईस डिग्री ये क्या है? कर्क रेखा है। इसी तरह आगे बढ़ते बढ़ते यहां पर क्या आती है आपका प्यारे बच्चे? नब्बे डिग्री। तो ऊपर की नब्बे लाइन तो ये, और नीचे की भी प्यारे बच्चे कितनी लाइन होती है? नीचे भी प्यारे बच्चे साढ़े तेईस डिग्री पर क्या होती है? साउथ पर। ये क्या है? ये मकर रेखा है। ऐसे ही नब्बे यहाँ, तो नब्बे ऊपर नब्बे नीचे और एक हो गई जीरो डिग्री। नब्बे ऊपर नब्बे नीचे, एक नीचे हो गई, एक कहाँ हो गई? बीच में हो गई। तो कितनी रेखाएं हो जाती है कुल मिलाकर के? एक सौ इक्यासी। एक पूछा जाता है प्यारे बच्चे आपसे, क्या कुल अक्षांश वृत्त रेखा कितनी होती है? कुल अक्षांश वृत्त, क्या बोलोगे? कुल अक्षांश वृत्त की संख्या कितनी होती है? तब 179 आंसर करना है। ये क्यों भैया? तो अक्षांश वृत्त से मतलब है जो वृत्त के अंदर है, ना तो इसको काउंट किया जाएगा ना इसको, अंदर की काउंट करते हैं, वृत्त के अंदर की, सर्कल के अंदर की रेखाएं। तो दो कम हो गई एक सौ इक्यासी में से, तो कितनी बच गई? 179 हो गई। अब सुनना मेरी बात ध्यान से, सबसे लंबी अक्षांश रेखा कौन सी है बताएंगे, कभी पूछा जाए। सबसे लंबी अक्षांश रेखा कौन सी है जो सबसे लंबी लैटिट्यूड होती है? सबसे लंबी अक्षांश रेखा कौन सी है बोले एक बार। तो आपका आंसर क्या आना चाहिए? सबसे लंबी अक्षांश रेखा होती है भैया जी जीरो डिग्री। भाई सर्कल कहाँ से सबसे ज्यादा होता है? तो बीच में ही तो सबसे ज्यादा होता है। और मैं पूछूं सबसे छोटी अक्षांश रेखा, क्या पूछ लूं मैं, सबसे छोटी लंबाई में कौन सी अक्षांश रेखा होगी? तो आप कहेंगे भैया सबसे छोटी तो नब्बे डिग्री वाली होगी। तो ये तो हो गया नॉर्थ, ये हो गया आपका साउथ। तो क्या बोलेंगे? नब्बे डिग्री नॉर्थ और नब्बे डिग्री साउथ, ये दोनों प्यारे बच्चे क्या हैं? सबसे छोटी होती हैं। अच्छा, कभी मैं आपसे पूछूं एक क्वेश्चन, दो अक्षांशों के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? दो लैटिट्यूड के बीच का जो डिस्टेंस है वो क्या कहलाता है? दो अक्षांशों के बीच की दूरी क्या कहलाती है? फटाफट से आंसर करेंगे और उम्मीद करूंगा आप लोगों का आंसर ठीक आएगा। दो अक्षांशों के बीच की दूरी, बहुत सारे बच्चों का आंसर आया गोरे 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 गोरे। प्यारे बच्चे दो देशांतरों के बीच की दूरी होती है।
आप गलत आंसर कर रहे हैं, प्लीज ठीक आंसर करेंगे। एक बच्चे का आंसर आया, ऊपर दिखाएंगे एक बच्चे का आंसर। तो आज का टॉपर नंबर एक घोषित करते हैं सत्येंद्र गौतम जी, अपना नंबर छोड़ेंगे और आपसे मैं क्लास के बाद में बात करूंगा। ऐसे ही आज प्यारे बच्चे हम तीन बच्चों को सेलेक्ट करेंगे। दो अक्षांशों के बीच की दूरी कितनी होती है प्यारे बच्चे? 111 किलोमीटर। और इसको हम बोलते हैं मेरे दोस्त इंग्लिश में जोन और हिंदी में इसको बोलते हैं हम कटिबंध, ना कि गोरे। क्या बोलोगे? कटिबंध। फिर गोरे क्या है? गोरे होती है प्यारे बच्चे जो खड़ी रेखाएं हैं। देखना ध्यान से समझना, मैंने आपको बताया दो जो रेखाएं हैं, जो खड़ी रेखाएं हैं, वो खड़ी रेखाएं प्यारे बच्चे जो किसको दर्शाती हैं, देखना ध्यान से। पहले आपको इनका अंतर पता होना चाहिए। अक्षांश जो होता है ना, लैटिट्यूड जो होता है प्यारे बच्चे, क्या जो लैटिट्यूड होता है ये होती है दरअसल में एक कोणीय दूरी, एंगुलर डिस्टेंस है। क्या बोलोगे? कोणीय दूरी, एक एंगुलर डिस्टेंस ये होती है। भैया जी कोणीय दूरी समझ में नहीं आया। देखो मैंने इसको साढ़े तेईस डिग्री नाम दिया, तो ये पृथ्वी के केंद्र से ये जो कोण बनता है, पृथ्वी के केंद्र से ये जो कोण बनता है, इस कोणीय दूरी को बोलते हैं अक्षांश। जैसे मैं बोल दूं यहां पर आपका साढ़े छियासठ, तो ये क्या कोण है? ये इस वाली लाइन पृथ्वी के सेंटर से, और ये कोणीय दूरी होती है। अच्छा ठीक है, अब समझ में आया, तो कोणीय दूरी होगी। लेकिन देशांतर क्या है? देशांतर कोई कोणीय दूरी नहीं है, जिसको हम लॉन्गिट्यूड बोलते हैं प्यारे बच्चे। ये दरअसल में किसके लिए होता है? ये पोजीशन और टाइम के लिए होता है। कई बार पूछा गया है तो ध्यान से सुनना, स्थिति और समय। तो ग्लोब पर स्थिति और समय को दर्शाने वाली रेखाओं को क्या कहते हैं? समझ रहे हैं आप प्रश्न किस तरह से पूछा जा सकता है। अगर पूछ ले स्थिति और समय को दर्शाने वाली रेखाएं तो आपका आंसर आएगा देशांतर। लेकिन आपसे पूछ ले वे रेखाएं जो ग्लोब पर कोणीय दूरी को दर्शाती हैं उनको क्या बोलते हैं, तब आपका आंसर आएगा अक्षांश। तो प्यारे बच्चे देशांतर अगर आपसे पूछे तो कुल संख्या याद रख लेना, देशांतर की 360 होती है। कितनी होती है? 360 होती है। और इनके बीच की जो डिस्टेंस है, डिस्टेंस बिटवीन टू लॉन्गिट्यूड्स, बीच की दूरी, उसको बोलते हैं गोरे। क्या बोलते हैं उसको? हम गोरे कहते हैं। और ये गोरे होती है 111.32 किलोमीटर। कभी गलत नहीं करेंगे प्लीज। तो देशांतर हो गया 111 किलोमीटर और गोरे होता है 111.32 किलोमीटर। ठीक है जी, आगे चले नेक्स्ट। भारत और चीन के अतिरिक्त निम्नलिखित में से कौन से समूह में दिए गए देश म्यांमार के सीमावर्ती हैं? किसके पड़ोसी हैं प्यारे बच्चे? म्यांमार के पड़ोसी हैं। बांग्लादेश, थाईलैंड और वियतनाम। ठीक है जी।
कंबोडिया, लाओस या बांग्लादेश पड़ोसी हो सकता है। बांग्लादेश तो प्यारे बच्चे आप कहेंगे कि ये तो भारत नहीं घेर रखा है। अच्छा, कंबोडिया, लाओस और मलेशिया, थाईलैंड, वियतनाम और मलेशिया, या बोलेंगे थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश। क्या कहेंगे भैया जी बांग्लादेश घेर तो रखा है, बांग्लादेश घेर तो रखा है भारत ने, लेकिन नीचे की तरफ वाला किससे मिलता है? वो म्यांमार से मिलता है। तो कौन हो गए पड़ोसी? अब देखो कुछ बच्चे भाग गए एकदम से बांग्लादेश देखते ही। तो क्या बोलेंगे? थाईलैंड, लाओस और बांग्लादेश हो गए। किसकी बात कर रहे हैं हम? म्यांमार की। मुझे बताएंगे प्यारे बच्चे, अगर हम पूछे आपसे कि म्यांमार का पुराना नाम क्या था, फटाफट से बताएंगे म्यांमार का पुराना नाम क्या था, ओल्ड नेम ऑफ म्यांमार, क्या बोलेंगे? पुराना नाम। तो क्या बोलेंगे आप लोग? आप लोगों का आंसर आएगा भैया इसका पुराना नाम था बर्मा, या जिसको हम ब्रह्मदेश भी कहते थे। क्या बोलते थे? ब्रह्मदेश। तो कई बार आपसे पूछा गया है म्यांमार नाम इसका कब रखा गया, तो आपका आंसर आना चाहिए उन्नीस सौ नवासी से म्यांमार हुआ है। क्या बोलेंगे? उन्नीस सौ नवासी से क्या हुआ? ये म्यांमार हुआ। ठीक है जी, म्यांमार तो भारत का पड़ोसी है। हाँ जी बिल्कुल पड़ोसी है। तो देखना ध्यान से, आपका म्यांमार से कितनी सीमा हमारी मिलती है, पहला क्वेश्चन मेरा, म्यांमार से सीमा कितनी मिलती है हमारी, ये आंसर करेंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अच्छा, आप देखते होंगे एक चीज, भारत के पड़ोसी देशों के साथ भारत की सीमा, जैसे Bharat Bangladesh Radcliffe, Bharat Pakistan Radcliffe, Bharat चीन मैकमोहन रेखा है, भारत अफगानिस्तान डूरंड है। उसी तरह भारत और म्यांमार के बीच की जो सीमा रेखा है उसका क्या नाम है, कौन बच्चा बताएगा एक बार? तो म्यांमार से सीमा जो सोलह सौ तैंतालीस किलोमीटर लगती है, इसका कोई नाम नहीं रखा गया, लेकिन याद रख लेना कौन सा पर्वत है जो सीमा बनाता है, तो अराकान पर्वत सीमा बनाता है। ठीक है, और ये जो प्यारे बच्चे सीमा है, इसके लिए भारत और म्यांमार की सीमा के बीच में उन्नीस सौ सड़सठ में क्या हुए थे, साइन हुए थे, हस्ताक्षर हुए थे। कब हस्ताक्षर हुए थे? नाइनटीन सिक्सटी सेवन में, उन्नीस सौ सड़सठ में इसके लिए हस्ताक्षर हुए। और भारत के कौन-कौन से राज्य मिलते हैं म्यांमार से? बोलेंगे भाई इंडियन स्टेट्स, भारत के कौन-कौन से प्यारे बच्चे राज्य हैं जो सीमा बनाते हैं, तो आप क्या बोलेंगे भैया, एक तो अरुणाचल हो गया, क्या हो गया? अरुणाचल प्रदेश हो गया, अरुणाचल के साथ में नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। क्या बोलोगे? नागालैंड, मणिपुर और साथ में कौन प्यारे बच्चे? मिजोरम। ये चारों क्या बनाते हैं? आपका सीमा बनाते हैं। किससे? आपका म्यांमार से। ठीक है, अब ध्यान से सुनना, मैं आपको बता रहा हूं प्यारे बच्चे, म्यांमार से और क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। एक तो इसकी कैपिटल भारत के पड़ोसी देशों में सबसे ज्यादा पूछी जाने वाली राजधानी है, तो बताएंगे म्यांमार की प्यारे बच्चे कैपिटल क्या है, इसकी कैपिटल बताओ एक तो मुझे, एक इसकी प्यारे बच्चे करेंसी आप मुझे बता दें क्या होगी, तो क्या आंसर आएगा आपका? इसकी कैपिटल है जी नेईपिया, नेईपीदा, क्या बोलेंगे? नेईपीदा। और करेंसी है इसकी प्यारे बच्चे क्यात, क्या बोलोगे? इसकी मुद्रा का नाम है क्यात। ठीक है, ये आपको हमेशा पता होना चाहिए।
अब मैं एक बार आप लोगों को मैप पे दिखा देता हूँ, ये जो हम बात कर रहे हैं, ध्यान से देखना प्यारे बच्चे इस बात को। मैप पे अगर हम लोग देखते हैं, इसमें नहीं चल रहा है क्या? म्यांमार ऑन मैप, ठीक है, ये चीजें आप जरूर देखा करो और ये आपको पता भी होना चाहिए कि कौन सा आपका प्यारे बच्चे कहाँ पर स्थित है। तो म्यांमार की अगर हम बात करेंगे प्यारे बच्चे ऑन वर्ल्ड मैप, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ध्यान से, देखो ये क्या है आपका, इसको छोटा करना पड़ेगा, चलो इसको किसी दिन मैं पीडीएफ में मर्ज करके तब आपको समझाता हूँ देशों को, ठीक है। ये दोबारा फिर से आपका जूम करने में बार बार पलटना पड़ता है, कोई दिक्कत इस बात में। अच्छा, म्यांमार से एक और चीज पूछी जाती है, आंग सान सू की जानते हैं कौन है? अब आपका म्यांमार के राष्ट्रपति थे आंग सान, जिनकी उन्नीस सौ सैंतालीस में राजनीतिक हत्या कर दी गई थी, उन्हीं की बेटी है आंग सान सू की। तो इससे एसएससी एक क्वेश्चन पूछती है प्यारे बच्चे आंग सान सू की से, एक नहीं दो, आंग सान सू की। तो सू की क्या है, वहां पर प्यारे बच्चे लोकतंत्र के लिए लड़ाई लड़ी है इन्होंने। तो एक तो इनको याद रख लेना, उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको नोबेल मिला। क्या मिला था? उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको नोबेल मिला। और इनकी बुक का नाम कभी ना भूलें आप, फ्रीडम फ्रॉम फियर। क्या बोलोगे? फ्रीडम फ्रॉम फियर किसकी बुक है? फ्रीडम फ्रॉम फियर, ये बुक प्यारे मोस्ट किसकी है? तो आप कहेंगे आंग सान सू की की बुक है, ठीक है, कोई दिक्कत? आंग सान सू की की ये बुक है। नेक्स्ट सुमेलित करेंगे एक बार, इधर देश दे रखे हैं और इधर दे रखी हैं उनकी राजधानी। बोलेंगे भाई देश और राजधानी का प्यारे बच्चे आप लोग मिलान करेंगे। कतर की राजधानी क्या है, यमन की राजधानी क्या है, साना की राजधानी क्या है, सॉरी ओमान की राजधानी क्या है और बहरीन की राजधानी क्या है। तो क्या बोलेंगे? कतर की तो भैया जी दोहा है, कोई दिक्कत। यमन की साना है, ओमान की क्या है, मस्कट राजधानी है, और बहरीन की क्या है प्यारे बच्चे, मनामा है। यानी सीधे सीधे मिल रहे हैं आपका, तो वन टू थ्री फोर आपका सही आंसर हो जाएगा। मुझे बताएं प्यारे बच्चे आपका अफगानिस्तान की राजधानी क्या होगी? अफगानिस्तान की राजधानी क्या होगी? बहुत आसान सी राजधानी है, बोलेंगे एक बार। मैं आपसे पूछ लूं इंडोनेशिया की राजधानी मुझे बताएं, इंडोनेशिया की राजधानी आप मुझे बताएं, तिमोर की राजधानी बताएं, तिमोर की राजधानी क्या होगी, और तजाकिस्तान की राजधानी बताएं क्या होगी। क्या बोलोगे? तजाकिस्तान की राजधानी। और लेबनान की राजधानी क्या होगी? लेबनान की राजधानी क्या होगी? तो क्या बोलेंगे आप? अफगानिस्तान की तो भैया जी हम आसानी से बता सकते हैं काबुल होगी। इंडोनेशिया की क्या हो गई है? नुसंतारा। क्या बोलोगे? नुसंतारा। तिमोर की राजधानी प्यारे बच्चे दिल्ली है, दिल्ली। तजाकिस्तान की प्यारे बच्चे दुशानवे है, क्या है? दुशानवे। और लेबनान की राजधानी है बेरूत। क्या बोलोगे? बेरूत राजधानी किसकी है? वो लेबनान की। तो ठीक है, ऐसे ही प्यारे बच्चे आपको कैपिटल धीरे धीरे लर्न करनी है, दस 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 करके हम परीक्षा तक सभी को कवर कर लेंगे, कोई दिक्कत? आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट।
किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ? इंडियन काउंसिल एक्ट प्यारे बच्चे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस नाइनटीन नाइनटीन या गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 या फिर इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट 1947। तो क्या कहेंगे आप प्यारे बच्चे कि 1935 के अधिनियम से, ये 1935 के अधिनियम से अलग हुआ था, ठीक है। अधिनियम 1935 का था, लेकिन वर्ष कोई पूछे आपसे तो 1937 लिखना। क्या बोलेंगे, किस वर्ष अलग हुआ? 1937 में। रिपोर्ट किसकी थी प्यारे बच्चे? साइमन कमीशन की रिपोर्ट थी। किसकी रिपोर्ट थी? साइमन कमीशन की रिपोर्ट थी। किसकी रिपोर्ट पर? याद रख लेना, साइमन कमीशन की रिपोर्ट पर भैया जी ये अलग हुआ। अखंड भारत जानते हैं प्यारे बच्चे, यस और नो? आप में से आप देखते होंगे बहुत सारे बच्चे ये बात को करते हुए आपको देखते होंगे, किसको? अखंड भारत की बात को। तो अखंड भारत दरअसल में प्यारे बच्चे अगर हम बात करें तो अखंड भारत यानी कि जब भारत, जब भारत के प्यारे बच्चे हिस्से नहीं हुए थे। क्या बोलेंगे? जब अखंड भारत कौन सा था? जब भारत के हिस्से नहीं हुए थे। तो यहां से एक इंपॉर्टेंट बात आती है आपके सामने, आप ये देख सकते हैं प्यारे बच्चे कि अखंड भारत दरअसल में क्या था, इससे भी विशाल ये भारत है आपका अखंड भारत। ध्यान से देखना, तो अखंड भारत ये देख पा रहे हैं आप लोग, अखंड भारत। तो इसमें से कौन कौन से हिस्से हुए हैं, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, कौन कौन से हिस्से इसमें से हुए हैं प्यारे बच्चे, ये मैं आपको बताऊंगा। दरअसल में भारत के चार हिस्से हुए। कितने? चार मेजर हिस्से सबसे ज्यादा हम जानते हैं, जिसमें से एक है प्यारे बच्चे अठारह सौ तिरानवे में सबसे पहले अफगानिस्तान अलग हुआ। तो कभी भी आपसे पूछे अफगानिस्तान कब अलग हुआ, 1893। 1947 प्यारे बच्चे जो ये पाकिस्तान अलग हुआ, क्या बोलोगे? पाकिस्तान ये कहाँ का हिस्सा है प्यारे बच्चे? आपका भारत का ही हिस्सा है, ठीक है। 1971 जो बांग्लादेश बना है, जिसको पूर्वी पाकिस्तान हम कहते थे, ये कहाँ का हिस्सा है प्यारे बच्चे? भारत का ही हिस्सा है। और 1937 में जो प्यारे बच्चे बर्मा, जिसको आज आप म्यांमार के नाम से जानते हैं, ये भारत का ही एक हिस्सा है, ठीक है। तो ये वाला हिस्सा म्यांमार वाला हिस्सा, ठीक है। और अगर बात करें भारत के इधर, ये अफगानिस्तान वाला हिस्सा, इधर पाकिस्तान वाला हिस्सा, ये सब पहले अगर उससे भी पहले चले तो ये भारत एक अखंड भारत तब हुआ करता था। इसके चार हिस्से कर दिए गए। ओके, वापस आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्यारे बच्चे, भारत के संविधान में नीति निदेशक तत्वों को, जो डीपीएसपी हैं, directive principles of state policy हैं, उनको शामिल किए जाने का उद्देश्य क्या था? मतलब डीपीएसपी को शामिल ही क्यों किया गया? हमने आयरलैंड से इसको उधार लिया ही क्यों? क्या जरूरत थी, ऐसा क्या हम करना चाह रहे थे? तो आप कहेंगे कि सामाजिक, आर्थिक और लोकतंत्र की स्थापना के लिए। क्या बोलोगे? सामाजिक, आर्थिक, लोकतंत्र की स्थापना के लिए हमने इसको लिया है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। अच्छा, इसमें प्यारे बच्चे तीन सिद्धांत आते हैं जो आपको हमेशा पता होने चाहिए। तीन प्रिंसिपल कौन-कौन से आपके तीन सिद्धांतों में नंबर एक तो आता है समाजवादी, क्या बोलेंगे? समाजवादी प्यारे बच्चे सिद्धांत है। और दूसरा आपसे पूछे तो गांधीवादी सिद्धांत, और तीसरा प्यारे बच्चे आपका उदारवादी सिद्धांत। तो कभी भी पूछे डीपीएसपी को कितने सिद्धांतों में बांटा गया है तो आपका आंसर आएगा तीन। मैं ही आपसे किसी दिन क्वेश्चन पूछूंगा प्यारे बच्चे, क्या बोलूंगा कि मैं आपसे ये पूछूंगा कि हमारे जो डीपीएसपी हैं उनको कितने सिद्धांतों में बांटा जा सकता है, तो क्या बोलेंगे? समाजवादी सिद्धांत। समाजवादी सिद्धांत से मतलब आर्टिकल अड़तीस हो गया, उनतालीस हो गया, इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस हो गया प्यारे बच्चे, तैंतालीस ए हो गया आपका, फोर्टी थ्री ए, फोर्टी सेवन। जैसे गांधीवादी सिद्धांतों में आर्टिकल चालीस आता है, तैंतालीस आता है, तैंतालीस बी आता है। क्या बोलोगे? तैंतालीस तो भैया यहाँ भी और यहाँ भी, हाँ, क्योंकि आर्टिकल तैंतालीस में गांधीवादी और समाजवादी दोनों की बात देखने को मिलती है। छियालीस हो गया, जैसे सैंतालीस में भी दोनों की बात देखने को मिलती है, समाजवादी और गांधीवादी। अड़तालीस ये गांधीवादी को दर्शाता है। उदारवादी में प्यारे बच्चे चवालीस आता है, पैंतालीस आता है आपका, अड़तालीस आता है, अड़तालीस ए आता है, क्या आता है? अड़तालीस ए आता है। उनचास, पचास, इक्यावन, ये किस में आते हैं प्यारे बच्चे? तो ये सबसे मेजर है, अड़तालीस ए, उनचास, पचास और इक्यावन। कभी भी मैं आपसे पूछूं आर्टिकल अड़तालीस ए, उनचास, पचास और इक्यावन किस प्रकार के डीपीएसपी हैं, तो आप कहेंगे उदारवादी। क्या बोलेंगे? बोलेंगे भाई फटाफट से आप कहेंगे कि ये उदारवादी है। <coughs> मनरेगा को किस अनुच्छेद में रख सकते हैं? अभी क्वेश्चन आएगा प्यारे बच्चे तैंतालीस में हम कैसे रखेंगे उसको, अभी बात मैं आपको बताऊंगा। तो इतनी बात में कोई दिक्कत, पहले इस बात के लिए थम्स अप करें, ठीक है। तो क्यों नीति निर्देशक तत्व शामिल किए गए? क्योंकि हमको चाहिए था एक प्यारे बच्चे सोशल इकोनॉमिक डेमोक्रेसी, ठीक है, सामाजिक आर्थिक लोकतंत्र हमको चाहिए था। तो दिक्कत? अच्छा, अब समझना अगला क्वेश्चन आएगा जो एक बच्चे ने पूछा अभी, ये एक मतलब ऐसा समझो कमाल होता है, जैसे रितेश जी ने भी कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछा था और वही क्वेश्चन ऐसे मिल जाए, उनके मन का क्वेश्चन मिल जाए तो बच्चे को बड़ी खुशी मिलती है। मैं ये जानना चाह रहा था। तो क्या बोलेंगे? मनरेगा के अंतर्गत कार्य करने वाले मजदूरों का सैद्धांतिक प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो क्या बोलोगे? चालीस में है क्या? नहीं जी, चालीस में तो भैया जी ग्राम पंचायत का संगठन बताया गया है। क्या बताया गया है? ग्राम पंचायत को चालीस में बताया गया है। अनुच्छेद इकतालीस की प्यारे बच्चे हम बात करें, क्या इसमें बताया गया है? बिल्कुल जी, अनुच्छेद इकतालीस में बताया गया है, ठीक है। तैतालीस में क्या बताया गया है? तैतालीस में बताया गया है प्यारे बच्चे जो मजदूर है, क्या है? सभी मजदूरों का जो जीवन स्तर है, क्या बोलोगे? सभी मजदूरों का जीवन स्तर सुनिश्चित करने का मतलब उनको एक काम मिल पाए, ये प्यारे बच्चे किसने कहा गया है? आर्टिकल तैंतालीस में। आर्टिकल पैंतालीस में प्यारे बच्चे छह वर्ष तक के बच्चों को शिक्षा, क्या बोलेंगे? छह वर्ष तक के बच्चों की आयु तक के जो बच्चे, उनका देखभाल और शिक्षा कराने का जो एक कार्य है किसका? राज्य का कर्तव्य है। आर्टिकल पैंतालीस में ये बात की गई है और बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखेंगे। मनरेगा वाले मजदूर किसमें आएंगे? इकतालीस। ओके, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार।
आगे आएंगे, इनमें से कौन एक राज्य का नीति निर्देशक तत्व है? समान नागरिक संहिता, प्रेस की स्वतंत्रता, धर्म की स्वतंत्रता। देखो प्रेस की स्वतंत्रता किसमें आती है? आर्टिकल 19 ए में आती है प्यारे बच्चे, ठीक है, 19 वन ए में। धर्म की स्वतंत्रता ये आर्टिकल 25 से 28 में बताई गई है। विधि के समक्ष समानता ये प्यारे बच्चे आपका आर्टिकल 14 में बताई गई है। तो समान नागरिक संहिता कौन से आर्टिकल में बताई गई है? तो 40 अभी बताया था, ग्राम पंचायत बहुत महत्वपूर्ण है। उसी तरह प्यारे बच्चे समान नागरिक संहिता ये आर्टिकल 44 एक डीपीएसपी है, डीपीएसपी है, वहां से प्यारे बच्चे लिया गया है। अच्छा मुझे बताएंगे समान लागू संहिता, समान नागरिक संहिता, समान नागरिक संहिता लागू, सॉरी, लागू करने वाला पहला राज्य कौन है? लागू करने वाला राज्य समान नागरिक संहिता किस राज्य में लागू है, कौन सा स्टेट है? तो आपका आंसर होना चाहिए हमेशा क्या कि भैया जी गोवा है। क्या बोलोगे? गोवा है जहां पर समान नागरिक संहिता लागू है। बहुत खूब, बहुत शानदार, ठीक है, कोई दिक्कत कोई परेशानी? बोलेंगे भी एक बार आराम से, इतनी बात में कोई दिक्कत? अच्छा अब हम बात करते हैं आर्टिकल 40 आपको पता चल गया, 41 आपको पता चल गया, 43 आपको पता चल गया, 44 45 आपको पता चल गया। मैं आपसे पूछ रहा हूं आर्टिकल 46 मुझे बताएं क्या होगा, आर्टिकल 47 आप मुझे बताएं, जो बच्चे ये बता पाएंगे। आर्टिकल 48 आप मुझे बताएं। एक प्यारे बच्चे 48 ए आपका बहुत इंपॉर्टेंट है और एक 49 बहुत इंपॉर्टेंट है, 50 और 51, यहां पर तो जाकर के हमारे डीपीएसपी क्या हो जाते हैं, खत्म हो जाते हैं। तो उम्मीद करूंगा बहुत सारे बच्चे आंसर देंगे। तो आर्टिकल अगर 46 की बात करें प्यारे बच्चे, इसमें क्या है, जो एससी एसटी या आपका जो पिछड़ा वर्ग या जो दुर्बल वर्ग है उसके लिए मदद कौन करेगा, आपका ये राज्य का कर्तव्य है। 47 में प्यारे बच्चे हम बात करते हैं तो स्वास्थ्य, सार्वजनिक स्वास्थ्य, पब्लिक हेल्थ, ठीक है, जो आपका औषधि है, ठीक है, जैसे मान के चलो नशीले पदार्थ बिक रहे हैं मार्केट में, तो उन पर प्यारे बच्चे रोक लगाने का कर्तव्य भी किसका है, वो राज्य का कर्तव्य है, ठीक है। पोषक तत्व आदि हो गए जो स्वास्थ्य के लिए जरूरी है। आर्टिकल 48 की बात करते हैं तो इसमें आता है कृषि, क्या बोलोगे, कृषि, पशुपालन और जो नस्लें हैं, पशुओं की जो नस्लें हैं प्यारे बच्चे, नस्ल सुधार, ये किसमें आएगा आपका आर्टिकल 48 में आएगा। 48 ए प्यारे बच्चे पर्यावरण संरक्षण के लिए है, इसके लिए पर्यावरण संरक्षण के लिए प्यारे बच्चे आर्टिकल कौन सा 48 है। 49 में आप बताएंगे क्या है, तो जो राष्ट्रीय महत्व के स्मारक हैं, जैसे मान के चलो आपका ताजमहल हो गया, धरोहर है, ठीक है, राष्ट्रीय महत्व के लाल किला हो गया आपका, या कोई भी आपके पट्टादकल के स्मारक हो गए, खजुराहो के मंदिर हो गए, राष्ट्रीय महत्व के जो स्मारक हैं ये राज्य का कर्तव्य है कि उनको सुरक्षित रखे।
50 में क्या बताया गया है? जो प्यारे बच्चे न्यायपालिका है यानी कि जो जुडिशरी है उसका एग्जीक्यूटिव यानी कि जो कार्यपालिका है उससे पृथक्करण होना चाहिए, अलग अलग दोनों होनी चाहिए। न्यायपालिका का कार्यपालिका से पृथक्करण ये किस में बताया गया है? ये 50 में बताया गया है। और इक्यावन इक्यावन में बात की गई है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की। इसकी बात की गई है अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा की बात की गई है प्यारे बच्चे किसमें? 51 में, ठीक है। तो ये हैं हमारे इंपॉर्टेंट डीपीएसपी जो आपको हमेशा पता होने चाहिए, जिनसे हमेशा क्वेश्चन बनते हैं। तो क्या बोलोगे भैया जो डीपीएसपी हैं ये कौन से आर्ट भाग में आते हैं? तो आप कहेंगे भाग चार में आते हैं। कौन से आर्टिकल में? 36 से इक्यावन तक आते हैं। अच्छा, कहाँ से इनको हमने लिया? आयरलैंड से हमने इनको लिया। आयरलैंड के संविधान के किस अनुच्छेद से लिया? तो आर्टिकल 45 से लिया गया है, आयरलैंड के संविधान के अनुच्छेद 45। ओके, नेक्स्ट, भारतीय महिला बैंक का विलय किस बैंक में कर दिया गया है? अब बैंकिंग के कुछ क्वेश्चन है, ऐसे ही कमर तोड़ेंगे हम डेली, एक एक टॉपिक की कमर तोड़ेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया भाई। क्या बोलेंगे? भारतीय महिला बैंक का विलय किस बैंक में कर दिया गया? पंजाब नेशनल बैंक में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में, बैंक ऑफ इंडिया में, या फिर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कर दिया गया? आंसर करेंगे बच्चा। शिव कुमार मेरे दोस्त, लव you to, बहुत सारा प्यार। क्या बोलेंगे भैया? S B I, S B I, S B I. तो सभी बच्चों का आंसर आता हुआ आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में कर दिया गया। और कब हुआ था प्यारे बच्चे? ये 20 मार्च 2017 को हुआ। कब हुआ? 20 मार्च 2017 को हुआ। अगर भारतीय महिला बैंक की बात करें तो ये 2013 का बैंक है। क्या बोलोगे? कई बार पूछा गया है, 19 नवंबर 2013, हेडक्वार्टर क्या था प्यारे बच्चे इसका? नई दिल्ली। इसका भारतीय महिला बैंक जब स्थापित किया गया था उसकी डेट क्या है? 19 नवंबर 2013। और मर्जर कब हुआ इसका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में? 20 मार्च 2017 को हुआ, ठीक है, कोई दिक्कत इस बात में? अच्छा, 20 मार्च 2017 को प्यारे बच्चे तो क्या बोलेंगे? 20 मार्च 2017 को हो गया, एकदम ठीक है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, महिलाओं द्वारा संचालित, ध्यान से सुनना, महिलाओं द्वारा संचालित, महिलाओं द्वारा संचालित पहला पहला सहकारी बैंक कौन सा है? महिलाओं द्वारा संचालित पहला सहकारी बैंक कौन सा है? तो क्या बोलेंगे? सहकारी बैंक है आपका राजस्थान। क्या बोलोगे? महिला सहकारी बैंक ये पहला बना, कहां पर है ये? राजस्थान में। क्या बोलेंगे? राजस्थान में है पहला महिला सहकारी बैंक, ठीक है जी। आगे आएंगे नेक्स्ट, अगला क्वेश्चन है, भारत में निजी बैंकों की शाखाएं किस वर्ष से स्थापित होने लगी?
भारत में कितने? तो प्राइवेट बैंक होते हैं, एक होते हैं प्यारे बच्चे सार्वजनिक बैंक। तो सार्वजनिक बैंक तो आप सारे बच्चों को पता होगा कि सार्वजनिक बैंक कितने हैं आपके, जिनको आप गवर्नमेंट बैंक भी बोलते हैं। तो सार्वजनिक बैंक तो है मेरे दोस्त बारह। क्या बोलोगे? सार्वजनिक बैंक तो है बारह, और बाकी सब क्या है? बाकी सारे हैं आपके निजी बैंक। क्या बोलोगे? बाकी सारे आपके भैया जी निजी बैंक हैं। तो निजी बैंक कब फाउंड होने शुरू हुए बोलेंगे एक बार, तो उन्नीस सौ नवासी, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे या फिर उन्नीस सौ चौरानवे। अच्छे से आंसर करेंगे। तो कुछ बच्चों का आंसर आया उन्नीस सौ इक्यानवे। अभी कल ही मैंने आपको क्वेश्चन बताया था, तो यानी आप कल के क्वेश्चन का भी इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। कल ही मैंने आपको बताया था प्यारे बच्चे, नहीं गलत है, एकदम से गलत है। बहुत बढ़िया, अधान वारसी बहुत ठीक उत्तर देते हुए प्यारे बच्चे, इनसे पहले भी किसी ने 1993 दिया, उस बच्चे कॉन्टैक्ट नंबर लो उसे टैग करके, ठीक है, जिसने सबसे पहले आंसर दिया। तो क्या बोलेंगे इसके लिए? कई जगह उत्तर उन्नीस सौ इक्यानवे लिखा हुआ है जो गलत है। सबसे पहले प्यारे बच्चे उन्नीस सौ तिरानवे आप लोगों को पता होना चाहिए। एक्सिस उन्नीस सौ तिरानवे जिसका हेडक्वार्टर मैंने आपको मुंबई बताया था। एच डी एफ सी उन्नीस सौ चौरानवे हेडक्वार्टर मुंबई बताया था। आई सी आई सी आई मैंने आपको प्यारे बच्चे उन्नीस सौ चौरानवे हेडक्वार्टर मुंबई बताया था। कोटक महिंद्रा याद रखो, कोटक महिंद्रा कहाँ पर है? हेडक्वार्टर मुंबई में ही है। कब का बैंक है? दो हज़ार तीन का। और बंधन बैंक एक याद रखो, इसकी स्थापना आपसे कभी भी पूछ सकता है। बंधन बैंक कब स्थापित किया गया? दो हज़ार पंद्रह में। और हेडक्वार्टर कोई पूछे तो बोलना कोलकाता। बाकी के चारों के कहाँ हैं प्यारे बच्चे? ऊपर वालों के इनके इनके मुंबई में हेडक्वार्टर है। क्या बोलोगे? मुंबई में इनके हेडक्वार्टर हैं, ठीक है। ये हमेशा आप लोगों को पता होना चाहिए। कोई दिक्कत? ई लर्निंग क्लासेस बहुत बढ़िया, इनका नंबर लो और सबसे पहले उत्तर इन्होंने दिया। ये आज के दूसरे हमारे छात्र बनते हैं सबसे बेहतरीन, ठीक है। हाँ, आईडीबीआई भी है, बहुत सारे बैंक है, एक नहीं है। बारह के अलावा जितने बैंक हैं आरबीआई को छोड़ करके प्यारे बच्चे, वो सारे के सारे क्या हैं? वो सारे निजी बैंक हैं, प्राइवेट बैंक हैं। कोई दिक्कत? आगे आएंगे। बहुत बढ़िया। भारत में इनमें से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक नहीं है? चलो भाई बहुत बढ़िया। नहीं, अगर कोई लड़की है, अगर उसका नंबर है तो अपने भाई का नंबर भेजना, लड़की अपना नंबर ना लिखे कोई भी, प्लीज रिक्वेस्ट है, क्योंकि लड़कों को तुम कितनी शिक्षा दे दो, लड़कों का जो माइंड सेट है वो वही रहता है। वो बड़े एक समय बदलेगा, जब दुनिया दुनिया अपने अंत की तरफ पहुंच जाएगी ना, तो तब वो माइंड सेट बदलेगा। बहुत बढ़िया। ऐसे किसी बच्चे का नाम आया करे, आप लोग उसको एनकरेज किया करो। ऐसे शाबाशी देने से प्यारे बच्चे प्रतिभा आगे बढ़ती है, और जब हम प्रतिभा आगे बढ़ती हुई प्रतिभा को सम्मानित नहीं करते हैं तो वो प्रतिभा फिर मलाल करती है। ऐसे में किसी बच्चे का नाम लूँ, आप भी उसे शाबाशी दिया करो, ये मतलब उसके अंदर उत्साहवर्धन होता है। भारत में इनमें से कौन सा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक नहीं है?
कौन सा बैंक है जो सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक नहीं है? पंजाब नेशनल बैंक 1894 क्या है? हाँ भैया जी, नई दिल्ली में इसका क्या है? मुख्यालय है। पंजाब नेशनल बैंक है? हाँ जी है। अच्छा, यूको बैंक है? बिल्कुल है यूको बैंक 1943। हेडक्वार्टर कहाँ है प्यारे बच्चे? इसका कोलकाता में है। कहाँ का है? कोलकाता में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। अच्छा, फेडरल बैंक की हम बात करें तो फेडरल बैंक क्या प्यारे बच्चे, फेडरल बैंक क्या प्यारे बच्चे एक सार्वजनिक बैंक है? नहीं जी भैया जी, ये तो प्राइवेट बैंक है 1931 का। क्या बोलोगे? ये एक प्राइवेट यानी कि एक निजी बैंक है। क्या है? एक निजी बैंक है। अच्छा, इलाहाबाद बैंक के लिए बोलो यस और नो। इलाहाबाद जो बैंक है ये सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक है या नहीं है? कौन बच्चा बताएगा? तो आप कहेंगे भैया ए विकल्प यानी ए और डी इसके दोनों आंसर हो गए, क्योंकि ये प्यारे बच्चे जो आपका इलाहाबाद बैंक है इसका मर्जर हो गया, इसका मर्जर हो गया और ये मर्ज होके किसमें पहुंच गया? आपका इंडियन बैंक में पहुंच गया। किसमें? इंडियन बैंक में, ठीक है। इंडियन बैंक एक सार्वजनिक बैंक है जो प्यारे बच्चे 1907 में, और जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है। कहाँ पर है? चेन्नई में इसका हेडक्वार्टर है। तो इंडियन बैंक 1907, हेडक्वार्टर कहाँ है प्यारे बच्चे? चेन्नई में। ओके, ये बात याद रख लेना। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपसे पूछने जा रहा हूं, पंजाब नेशनल बैंक में किस किस का मर्जर हुआ था? बोले पंजाब नेशनल बैंक में दो बैंक और मिलाए गए और नया नाम उस बैंक को क्या दिया गया? तो पंजाब नेशनल बैंक में एक तो ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स प्यारे बच्चे, और साथ में एक आपका यूनाइटेड बैंक, क्या बोलोगे? यूनाइटेड बैंक को मिला दिया गया। तो कितने बैंक एक साथ हो गए? यानी कि पीएनबी, ओबीसी और प्यारे बच्चे यूनाइटेड बैंक, और इनको नाम क्या दे दिया गया? ज्यादा पीला पीला नहीं हो गया? तो इनको नाम क्या दे दिया गया प्यारे बच्चे? अमलगमेटेड थ्री। क्या बोलोगे? अमल अमलगमेटेड बोलेंगे, अमलगमेटेड थ्री नाम इसको दिया गया है। तो ये याद रख लेना, इसका नया नाम दिया गया है। इन तीनों बैंकों को मिलकर के नया नाम क्या मिला है? अमलगमेटेड थ्री मिला है। अमलगमेटेड थ्री, ये हमेशा याद रख लेना है, ठीक है। कोई दिक्कत इस बात में? कोई परेशानी? वेरी गुड, आगे चलेंगे। आपेक्षिक घनत्व का मात्रक क्या है? जो प्यारे बच्चे आपका रिलेटिव डेंसिटी है उसका मात्रक क्या होता है? किलोग्राम पर मीटर क्यूब। अच्छा, पहले घनत्व की बात करते हैं, घनत्व का मात्रक क्या होता है? तो सिर्फ अगर मैं डेंसिटी की बात आपको बताऊं, घनत्व यानी कि डेंसिटी का मात्रक क्या होता है प्यारे बच्चे, तो आप कहेंगे घनत्व बराबर होता है भैया जी मास अपॉन वॉल्यूम। क्या होता है? मास अपॉन वॉल्यूम होता है, यानी कि द्रव्यमान अपॉन वॉल्यूम होता है। और द्रव्यमान को हम किसमें नापेंगे? हमेशा किलोग्राम। और आयतन क्या होता है? लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, यानी मीटर क्यूब होता है। तो किलोग्राम पर मीटर क्यूब, या हम इसी को बोलते हैं किलोग्राम मीटर माइनस थ्री। इसी को प्यारे बच्चे हम क्या बोलते हैं? एम एल माइनस थ्री। क्या बोलते हैं? विमा में एम एल माइनस थ्री। लेकिन जब बात रिलेटिव डेंसिटी की आती है तो आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं होता। काहे भैया, क्यों नहीं होता? क्योंकि आपेक्षिक घनत्व एक अनुपात है। जैसे मैं बात करूं रिलेटिव डेंसिटी क्या होती है, ये जिस चीज का हमको निकालना है, जैसे पिंड का घनत्व हमको निकालना है किसी का, उसका घनत्व किसके सापेक्ष मापा जाता है? हमेशा जल के घनत्व के बटे में क्या रखा जाता है? जल का घनत्व। यानी कि जो प्यारे बच्चे डेंसिटी ऑफ सबस्टांस है उसका एक रेशियो देखा जाता है किससे? डेंसिटी ऑफ वाटर से, डेंसिटी ऑफ वाटर से देखा जाता है, ठीक है। तो ऊपर भी घनत्व और नीचे भी घनत्व, तो घनत्व से घनत्व कट नहीं जाएगा क्या? बिल्कुल कट जाएगा। जैसे हमको बर्फ का देखना है तो जल में घनत्व से घनत्व कैंसिल हो जाता है, तो क्या बोलेंगे? इसका कोई मात्रक नहीं बनेगा। नेक्स्ट, भौतिक परिवर्तन का उदाहरण है, फिजिकल चेंज का उदाहरण क्या होता है बोलेंगे एक बार। हवा में चांदी के बर्तनों का काले होना, ये प्यारे बच्चे संक्षारण का, कोरिजन का उदाहरण है। क्या बोलेंगे? ये संक्षारण का उदाहरण है। किसका उदाहरण है? संक्षारण का उदाहरण है। मोमबत्ती का जलना एक प्यारे बच्चे केमिकल चेंज है, एक रासायनिक परिवर्तन है, रासायनिक परिवर्तन है। दूध से दही का बनना एक केमिकल चेंज है। तो भैया हमको कैसे पता चलेगा केमिकल चेंज का? केमिकल चेंज का प्यारे बच्चे आप ऐसे पता करेंगे कि वापस वो चीज नहीं मिलेगी। जैसे दूध से दही बन गई, यस और नो में बताना, क्या दही से वापस दूध बना लोगे? दही से वापस दूध क्या आप बना सकते हैं? यस और नो। मतलब तुम्हारे घर जो दही बनी है उससे वापस दूध बना लोगे क्या? आप कहेंगे भैया जी नो। तो जब नो की कंडीशन आ जाए तो क्या होता है? केमिकल चेंज होता है। क्या होता है? केमिकल चेंज होता है। जैसे मैं बोल दूं कागज का जलना कैसा परिवर्तन है, बोलेंगे एक बार, कागज का जलना कैसा परिवर्तन है? तो कहेंगे कागज जल के क्या वापस जो राख है उससे कागज बन सकता है? नो। तो क्या बोलेंगे भैया? आप कहेंगे भैया जी ये भी क्या है, ये भी केमिकल चेंज है। क्या है ये? एक केमिकल चेंज है। तो भैया मोमबत्ती जब जलती है तो मोम तो वापस मिलता है कि नहीं मिलता? अब बताओ। आप कहेंगे हाँ भैया मोमबत्ती जब जलेगी दिवाली पर तो मोम मिल जाता है, लेकिन प्यारे बच्चे उसमें अंदर जो धागा है वो धागा क्या बचेगा? तो बोलेंगे इसको हम कंप्लीट एक फिजिकल चेंज नहीं बोलते, इसीलिए इसको किसमें रखा जाएगा? रासायनिक परिवर्तन में, क्योंकि एक चीज ऐसी लॉस हो गई जो वापस नहीं मिले। ओके, नेक्स्ट, भारत का सबसे प्राचीनतम संगीत यंत्र कौन सा है? बांसुरी है, तबला है, वीणा है या फिर सितार है? तो क्या बोलोगे भैया जी? वीणा। मां सरस्वती जी के पास था ये, मां सरस्वती जी के पास में। और वीणा बजाने वाले कौन-कौन लोग हैं? असद अली और बदरुद्दीन डागर। क्या बोलोगे? असद अली और साथ में कौन है? बदरुद्दीन डागर। ये कभी ना भूलें, नए नाम आपको बता रहा हूं प्यारे बच्चे, बदरुद्दीन डागर। ये क्या बजाते हैं? वीणा।
और वीणा के लिए कौन से दो राजाओं को जाना जाता है? समुद्रगुप्त वीणा बजाने में माहिर था, और दूसरा कौन था? दूसरा था आपका औरंगजेब। क्या बोलोगे? औरंगजेब क्या था प्यारे बच्चे? वीणा बजाने में माहिर था। सितार की बात करेंगे, शाहिद परवेज, अनुष्का शंकर। क्या बोलोगे? शाहिद परवेज और अनुष्का शंकर किसके लिए जाने जाते हैं भैया जी? ये दोनों के दोनों सितार के लिए। अच्छा, सितार में सबसे बड़ा नाम कौन सा है जरा बताओगे? सितार में सबसे बड़ा। अच्छा, तबला के लिए अनोखे लाल मिश्र और जाकिर हुसैन कभी ना भूले, अनोखे लाल मिश्र हो गए। और बांसुरी में तो शायद प्यारे बच्चे बताने की जरूरत ही नहीं है कि बांसुरी में कौन है, हरि प्रसाद चौरसिया। क्या बोलोगे? हरि प्रसाद चौरसिया, ये सबसे बड़ा नाम है, हरि प्रसाद चौरसिया। और याद रख लेना, इस बार सीएचएसएल हो या सीजीएल मेंस हो प्यारे बच्चे, तो क्या बोलेंगे आपका, उस बार आपसे क्वेश्चन जरूर पूछेगा, एक क्वेश्चन वाद्य यंत्र से, एक या दो भी पूछ सकता है। ओके, ये हमेशा याद रखें। तो दिक्कत आगे आए। निम्नलिखित में से कौन सी संस्कृत रंगमंच शैली है जो यूनेस्को द्वारा मानवता की अमूर्त विरासत सूची में शामिल की गई है? एक तो यूनेस्को साइट में आपको बताता हूं कि 40 है, रामसर साइट 75 है। तो जो इंटेंजिबल है प्यारे बच्चे, क्या बोलोगे? इंटेंजिबल जो हेरिटेज है उनका नंबर कितना है? वो 14 है संख्या में, कुल 14 हैं। तो 14 में से केरल की कौन सी है जो एक संस्कृत थिएटर है प्यारे बच्चे, जो एक संस्कृत रंगमंच शैली है? तो क्या बोलोगे भैया जी? वो होगी कुटियाट्टम। भैया मेदियट्टू भी केरल की है, याद रख लेना, मुदियट्टू भी कहाँ की है? केरल की है। लेकिन ये क्या है प्यारे बच्चे? ये लोक नृत्य नाटक है, रंगमंच शैली नहीं है, ये एक लोक नृत्य नाटक है। ये बात आप लोग याद रखें। कब शामिल हुआ था? 2010 में। कुटियाट्टम पूछे 2008 में शामिल हुआ था। और राममान कब शामिल हुआ था? 2009 में। ये उत्तराखंड का है। कहाँ का है ये प्यारे बच्चे? उत्तराखंड का। क्या है? एक आपका क्या बोलेंगे, एक लोक उत्सव है, एक सेलिब्रेशन है, एक प्यारे बच्चे फेस्टिवल है। कहाँ का? रम्मान। चविट्ठकानम बिल्कुल भी शामिल नहीं है। अच्छा, अब मुझे बताओ 2008 में शुरुआत हुई थी इसकी, सबसे पहले 2008 में कौन-कौन शामिल हुए थे? और सारे बच्चों से उम्मीद करूंगा कि वो सब एक सही उत्तर बताएंगे कि सबसे पहले कौन शामिल हुए थे। तो प्यारे बच्चे कभी ना भूलना, वैदिक जप, वैदिक जप और रामलीला। क्या बोलोगे? वैदिक जप और रामलीला, ये 2008 में शामिल हुए थे। और सबसे नया कौन है? बोलो, सबसे नया दुर्गा पूजा कब शामिल किया गया? 2021 में शामिल किया गया, भूलना नहीं है। 2016 योग और नवरोज, प्यारे बच्चे भूलने नहीं है कभी भी, तो भूलना नहीं है, मतलब रिवीजन करते रहना है। नेक्स्ट।
भीलों का प्रसिद्ध लोकनाट्य कौन सा है? भीलों का प्रसिद्ध बोलेंगे भाई, भीलों का प्रसिद्ध गवरी है, सवांग है, तमाशा है या फिर आपका रम्मत है। तो ये तो इंपॉर्टेंट हो गया। अब इसको आप स्टेट से भी नहीं बता सकते कि भाई भील तो आपका राजस्थान, महाराष्ट्र से लेकर के एमपी तक सब जगह रहते हैं। तो आपका आंसर क्या आएगा प्यारे बच्चे? तमाशा है, जो कहाँ का है? तमाशा महाराष्ट्र का, यही भीलों का नाट्य रूप है। ठीक है, अगर रम्मत की बात करें तो प्यारे बच्चे ये राजस्थान का है, लेकिन याद रख लेना ये क्या है, ये भीलों का, भीलों का, भीलों का, सॉरी, ये भीलों का क्या है, एक लोकप्रिय नाटक है। क्या बोलोगे? भीलों का लोकप्रिय नाटक कौन सा है? वो है रम्मत। ठीक है, और कहाँ राजस्थान में रम्मत कहाँ पर होता है? बीकानेर में। कहाँ पर? बीकानेर में होता है। स्वांग कहाँ का है प्यारे बच्चे? हरियाणा का है। और गवरी कहाँ का है? क्या बोलेंगे? तो गवरी आप कहेंगे राजस्थान का है। क्या बोलेंगे? राजस्थान का है। तो भैया गवरी भी इंपॉर्टेंट है क्या? हाँ जी, ये भीलों का गैर लोक नृत्य है। इसको क्या दर्जा दिया गया है? भीलों का गैर लोक नृत्य। क्या बोलेंगे? भीलों का गैर लोक नृत्य। ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चे। इसी बार आपका पिछली बार ही यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछा गया क्वेश्चन है, बड़ा शानदार क्वेश्चन है आपके लिए, आर्ट एंड कल्चर में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे। आगे चलें, नेक्स्ट है, सुमेलित कीजिए। सूची एक को सूची दो से मिलाना है। इधर प्यारे बच्चे फोक आर्ट दी हुई है, इधर स्टेट दिए हुए हैं। रंगोली कहाँ की है, साथिया कहाँ की है, गोदना कहाँ की है, मांडवा कहाँ की है। तो क्या बोलेंगे? बड़े अच्छे से एक बार मिलान करेंगे। बहुत बढ़िया, बोलो भाई, वेरी गुड, बहुत शानदार, बहुत शानदार भाई। तो देखेंगे भाई उत्तर सबसे पहले कौन बताएगा। स्पीड देखो इसमें, इसमें वन टू थ्री फोर या सबसे पहले उत्तर किसने बताया ये देख लो। सबसे पहले वाला देखना जिसने ए उत्तर बताया, पिछले विकल्प का तो नहीं था ए, ए तो पिछले का तो सी था, तो ए ढूंढो किसने बताया। रंगोली महाराष्ट्र का, साथिया प्यारे बच्चे गुजरात का, गोदना बिहार का और मांडवा राजस्थान की है। तो क्या होगा? वन टू थ्री फोर। और सबसे पहले इसमें उत्तर बताया है प्यारे बच्चे शुभम कुमार जी ने। शुभम कुमार मेरे दोस्त, चार बज के तीन मिनट पर आपका उत्तर आया, बहुत शानदार। सबसे पहले तो क्या हो जाएगा प्यारे बच्चे? वन टू थ्री फोर, यानी ऑप्शन ए क्या हो जाएगा हमारा, एकदम से सही हो जाएगा। क्या हो जाएगा? एकदम से सही हो जाएगा। अब यहाँ कुछ क्वेश्चन और बन सकते हैं, मैं आपको बताता हूँ कुछ लोक कलाएं और। लोक कलाओं में प्यारे बच्चे एक तो आपका सोन रखना या चौक पूर्णा पूछ सकता है आपसे। सोन रखना या चौक पूर्णा कहाँ की लोक कला है, कहाँ की फोक आर्ट है? चौक पूर्णा बोलेंगे कहाँ की फोक आर्ट है। मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे अर्पण कहाँ की प्यारे बच्चे फोक आर्ट है। मैं आपसे पूछूं मेहंदी, क्या पूछूं? मेहंदी कहाँ की फोक आर्ट है। मैं आपसे पूछूं प्यारे बच्चे पट्टा चित्र कहाँ की फोक आर्ट है। पट्टा चित्र कहाँ की फोक आर्ट है। मैं आपसे पूछूं पिथोरा, पिथोरा कहाँ की फोक आर्ट है और वारली कहाँ की फोक आर्ट है। तो क्या आंसर आएंगे आप लोगों के? तो सोन रखना या चौकपूर्णा पूछे तो यूपी की हो जाएगी। अर्पण क्या होती है प्यारे बच्चे? बिहार। और गोदना भी कहाँ की है? बिहार की। मेहंदी राजस्थान, याद रखें। पट्टा चित्र कहाँ की है? ओडिशा की। पिथौरा कहाँ की है प्यारे बच्चे? गुजरात की। थोड़ा रात गुजार लें, वार में क्या होती है? वार में हार। इसीलिए कभी आप लोग वॉर मत करना। आप कहेंगे भैया वॉर में लड़ाई तो होगी, नहीं, ऐसे वॉर की बात नहीं कर, मैं कह रहा हूं अपनों से लड़ाई की बात। तो जो अपनों से लड़ाई की बात हो ना प्यारे बच्चे, वहां आपको बैकफुट पे चले जाना चाहिए। आपको सोचना चाहिए कि हमारे पीछे जाने से हमारे बीच का जो झगड़ा है अगर खत्म होता है तो आपको बैकफुट पर चले जाना चाहिए, चाहे अपने लोगों के लिए, गलत लोगों के लिए नहीं, अपने लोगों के लिए। नेक्स्ट, कार्मोस नृत्य किस बौद्ध धर्म उत्सव के अवसर पर होता है? कार्मोस नृत्य लोसर उत्सव, बुद्ध जयंती, तशेमसु या फिर दोस मोचे के उत्सव पर होता है। तो क्या बोलेंगे भैया? लोसर उत्सव पर यह होता है। और कहां पर होता है? लद्दाख और अरुणाचल प्रदेश दोनों में, लद्दाख और आपका अरुणाचल प्रदेश। तो कार्मोस नृत्य याद रखेंगे। एक तो क्या बोलेंगे? कार्मोस नृत्य। अरुण और आंचल कार में कहाँ गए हैं? कार में मौज, कार में मौज करते हुए लद्दाख गए हैं घूमने। कौन कौन? अरुण और आंचल। कार्मोज कहाँ का है? अरुणाचल और लद्दाख। किसमें? अब जब वहां घूमने गए हैं तो लॉस नहीं होगा क्या? पैसा नहीं खर्च होगा? तो लॉस हो गया पैसे का, पैसे का भैया लॉस हो गया। भारत के निम्नलिखित में से कौन से टाइगर रिजर्व या बाघ अभ्यारण्य का अपना आधिकारिक शुभंकर मूर सिंह द बारासिंगा है? मूर सिंह द बारासिंगा है। नामेरी जो कहां पर है प्यारे बच्चे? असम में है, क्या इसका है? रणथंबोर जो राजस्थान में है, क्या इसका है? ठीक है। पन्ना, भाई इनमें दिक्कत तो नहीं आती आपको कि ये कहां पर स्थित है? मुझे लगता है आपके फिंगर टिप्स होंगे सब। एक बार थम्स अप करें जिसको फिंगर टिप्स है सब कुछ। बहुत मन से प्यारे बच्चे, बहुत ट्रिक्स से इसको सिखाया गया है और बहुत लंबे समय से सिखा रहा हूं। तो क्या बोलोगे किसका? तो जो कान्हा है इसका प्यारे बच्चे मैस्कॉट है, वो कान्हा का मैस्कॉट है। ठीक है। अब मैंने आपको एक क्वेश्चन बताया था, जरा देखते हैं। प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत कब हुई थी? बोले। मैं ये चाहता हूं सारी चीजें आपके फिंगर टिप्स होनी चाहिए। प्रोजेक्ट टाइगर, कल तुम जाके भिड़ जाओ, कोई पूछे तो तुम बताना कि तुम कहां से पढ़ते हो।
कल जब तुम अपनी तैयारी की शुरुआत करोगे ना तो आप देखोगे बहुत सारे लोग जो पीसीएस यूपीएससी के लिए तैयारी करते हैं उनको फैक्चुअल चीज़ें बहुत कम पता होती है, शुरुआत भी मतलब बेसिक चीज़ें नहीं होती और वो सीखने जाते हैं और वो घटनाक्रम को समझते हैं। आप उस समय घटनाक्रम भी समझेंगे और आपको सारी चीज़ें पता होंगी। आप कहेंगे हाथ उठा करके कि हमें पता है। क्या बोलोगे? 1973, 1973, 1973 प्यारे बच्चे। अच्छा, इंपॉर्टेंट है इसमें सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व कौन सा है और टोटल टाइगर रिजर्व भारत में कितने हैं? सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, इसका नाम देखना भाई बच्चे का, जो इसका नाम सबसे पहले बता दें, सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, और बच्चे का नंबर ले लो। और मैं पूछूं सबसे छोटा टाइगर रिजर्व कौन सा है, सबसे छोटा टाइगर रिजर्व कौन सा है? तो ये देखना भी, तुम्हें कैसे पता चलेगा कि सही बताया नहीं बताया, तो तुम देखना जिसने सबसे पहले नागार्जुन सागर लिखा हो। क्या बोलना? नागार्जुन नाम जिसने लिखा हो सबसे पहले, वही है हमारा आज का एक और टॉपर। तो नागार्जुन सागर प्यारे बच्चे कहाँ, जो सबसे बड़ा है, और सबसे छोटा कौन सा है? वो है बोर, जो कहाँ का है? महाराष्ट्र का है। ठीक है, क्या बोलोगे? आंध्रा का। नागार्जुन सागर आंध्रा का सबसे बड़ा। और सबसे छोटा कौन सा है? वो है बोर टाइगर रिजर्व, कहाँ का है प्यारे बच्चे? महाराष्ट्र का है। टोटल टाइगर रिजर्व कितने हैं हमारे? तिरपन है। और तिरपनवा टाइगर रिजर्व कौन सा है प्यारे बच्चे? तिरपनवा मैंने आपको बता रखा है, तिरपनवा टाइगर रिजर्व है हमारा रानीपुर, जो कहाँ स्थित है प्यारे बच्चे? उत्तर प्रदेश में स्थित है। कहाँ पर? रानीपुर उत्तर प्रदेश में स्थित है। ओके, नेक्स्ट, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन, ये बच्चे का नाम है अंकित शुक्ला, जिन्होंने सबसे पहले सही उत्तर दिया था। शुक्ला जी बहुत शाबाश मेरे दोस्त, वेरी गुड। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ है? और इन बच्चों के नंबर मैं पर्सनली अपने फोन में सेव करूंगा, प्रॉमिस। कभी भी आप इतना अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, हम लोगों के ऊपर इतना विश्वास कर रहे हैं, तो कभी ना कभी तो आप भी पहले उत्तर देंगे। आप देखते हैं केबीसी में भी जो सबसे पहले बताता है, ऐसा नहीं है उससे ज़्यादा इंटेलिजेंट कोई नहीं है, लेकिन वो बताता है तो ये ऐसा समझो ये लक है। आपके यहाँ नेट कमज़ोर हो सकता है, कोई भी रीजन हो सकता है, लेकिन आप लोगों के नंबर मेरे फ़ोन में होंगे। आपको कभी भी अपने जीवन में किसी सलाह की आवश्यकता होगी, किसी भी मोड़ पर आपका भाई आपके लिए हमेशा रहेगा। बोलेंगे अभी विश्व, क्योंकि अननोन नंबर अगर मेरे फ़ोन में नंबर सेव नहीं है तो फिर कोई अर्थ नहीं बनता, फिर तो वो हजारों मैसेज है जो मैं चाह के भी रिप्लाई नहीं कर सकता। विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ है? तो क्या बोलेंगे? जेनेवा, वॉशिंगटन डीसी, न्यूयॉर्क या फिर पेरिस में है। तो क्या बोलोगे भैया? जेनेवा में है। क्या बोलते हैं इसको हम? World intellectual property organisation, WIPO. कब बना था वीपो? तो बोलना इसकी स्थापना उन्नीस में हुई थी, लेकिन भारत इसका मेंबर नहीं था उन्नीस सौ सड़सठ में। याद रख लेना, भारत इसमें 1975 से जुड़ा, भारत 1975 से जुड़ा है। और प्यारे बच्चे, जो दिवस मनाया जाता है, विश्व बौद्धिक संपदा जो दिवस मनाया जाता है वो मनता है 26 अप्रैल को। कब मनता है? 26 अप्रैल को। और आप लोगों को याद हो, अभी विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक के लिए प्यारे बच्चे एक इंडेक्स जारी हुआ था 2022 का। क्या बोलोगे? 2022 में प्यारे बच्चे क्या हुआ था? 2022 में विश्व, क्या बोलेंगे, जो बौद्धिक संपदा इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के लिए प्यारे बच्चे जो इंडेक्स आया उसमें भारत का स्थान क्या था, ये आप बताएंगे। भारत का स्थान क्या था बौद्धिक संपदा सूचकांक में? बोलेंगे प्यारे बच्चे भारत का स्थान क्या था। तो इंतजार करूंगा। और ये आज का हमारा पहले उत्तर बताने वाला निखिल, देखना जिस बच्चे ने लिखा हो 43, वो आज का हमारा अंतिम टॉपर होगा। और भारत का स्थान होगा 43। और प्यारे बच्चे यूएसए का स्थान इसमें था पहला। क्या बोलोगे? किसी ने नहीं बताया? चलो भाई बहुत बढ़िया, सतीश रॉ, बहुत बढ़िया भाई, वेरी गुड। आगे आएंगे, बोलेंगे भाई 20 अगस्त को कौन सा दिवस मनाया जाता है? सद्भावना दिवस, पृथ्वी दिवस, तंबाकू निषेध दिवस, उपरोक्त में से कोई। आपको कमेंट नहीं करना, जब मैं बोलूं तब करना है सिर्फ। मैं आपको कमेंट करने के लिए सिर्फ बोलूंगा, आप लोगों को पता हो, आप इतने से पढ़ रहे हो, मैं ये चीजें नहीं बोलता हूं कभी भी। कमेंट से दूर रहना है, लाइक शेयर फलाना ढिकना इस सब से दूर रहना है, चुपचाप पढ़ो बैठ के। लेकिन जब बात ऐसी आएगी तब कमेंट करना होगा। इसमें मैं मुश्किल से आपके 5 बार कमेंट करवाऊंगा, ज़्यादा से ज़्यादा 4 बार करवाऊंगा, तो इसमें आपको 5-5 सेकंड 20 सेकंड लगेंगे मुश्किल से, क्योंकि एक ही बार तो करना है। यहाँ पर जो स्ट्रीमर बैठे हुए हैं वो अपना आप ये चुनाव कर सकते हैं कि भाई सबसे पहले किसने किया। क्या बोलोगे? सद्भावना दिवस किसकी याद में प्यारे बच्चे? राजीव गांधी। क्या बोलोगे? राजीव गांधी जी की याद में, राजीव गांधी, राजीव गांधी जी की याद में प्यारे बच्चे इसको मनाया जाता है। ठीक है, ये बात याद रखेंगे। पृथ्वी दिवस कब का हो गया आपका? 22 अप्रैल का हो गया प्यारे बच्चे। तंबाकू निषेध दिवस कब का है? ये 31 मई का है। क्या बोलोगे? 31 मई का है। अच्छा, अगस्त की बात करते हैं प्यारे बच्चे, 12 अगस्त को क्या मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस। क्या मनता है? अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, ये बात याद रखेंगे, अंतरराष्ट्रीय युवा दिवस। अच्छा मुझे बताओ, अंतरराष्ट्रीय फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? अंतरराष्ट्रीय फोटोग्राफी दिवस कब मनाया जाता है? तो क्या आंसर आएगा प्यारे बच्चे? 19 अगस्त को भैया जी मनाया जाता है। ठीक है, अच्छा 30 अगस्त भी कभी मत भूलना, लघु उद्योग दिवस है। 30 अगस्त को क्या मनता है? लघु उद्योग दिवस है। और 29 अगस्त को क्या मनता है? ये तो सभी जानते हैं कि खेल दिवस। लेकिन मैं पूछूं प्यारे बच्चे आपसे, विश्व नहीं वो अंतर्राष्ट्रीय बनता है। क्या बनता है? विश्व नहीं अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस। कई बार बच्चे बता बता करके मैं आपको अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो आपका आंसर आएगा 6 अप्रैल को मनाया जाता है। क्या बोलेंगे? 6 अप्रैल को मनाया जाता है। ठीक है जी, आगे आएंगे नेक्स्ट। हाल ही में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? भारत के कौन से राज्य में हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? तो आप कहेंगे भैया जी ये हरियाणा में स्थापित किया जाएगा, हरियाणा के हिसार में। और प्यारे बच्चे, कल से मुझे समय मिलना शुरू हो जाएगा, मैं कई चीज़ों से कल फ्री हो रहा हूँ। आपकी इस क्लास को मैं कहता हूँ कि सबसे शानदार क्लास बनाए। तुम देखोगे अपने सामने इसको हम इतनी बेहतर क्लास बनाएंगे, लेकिन इसके लिए मुझे रोज आपके एक घंटे से लेकर के, प्यारे बच्चे एक घंटे से लेकर के एक घंटे पंद्रह मिनट या बीस मिनट, कभी-कभी एक घंटे और कभी उससे कम भी, तो एक बैलेंस रहेगा। एक बार थम्स अप कर देंगे, बोलेंगे भैया we are ready for this सवा घंटा। <laughs> तो सवा घंटे हम लोग पढ़ेंगे इसको लगभग, ताकि कुछ एक दो मैप इसमें डेली शामिल किए जाएं। कल से करते हैं, ओके। हाल ही में रिलायंस इंडस्ट्रीज 2025 तक कहां दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट जो है वो प्यारे बच्चे बनाएगी? कर्नाटक में, गुजरात में, राजस्थान में या फिर पश्चिम बंगाल में? तो क्या बोलेंगे भैया जी ये गुजरात में बनाएंगे। गुजरात में भी कहाँ बनाने जा रहे हैं? हजीरा डिस्ट्रिक्ट में। कहाँ पर? हजीरा जिले में बनाए जा रहे हैं। और रिलायंस तो आप जानते हैं भारत की सबसे बड़ी कंपनी में से एक है। और रिलायंस पूछे कोई तो 8 मई 1973 को प्यारे बच्चे 1973 को क्या हुई थी, रिलायंस को फाउंड किया था धीरू भाई अंबानी ने। एक छोटे से उद्देश्य से चल करके उस समय की प्यारे बच्चे स्थिति का फायदा उठा करके, आप कभी उनकी स्टोरी के बारे में जानना, उन्होंने सरकार से लेकर के जो चीज़ें इस्तेमाल की जा सकती थी उस हर फंडे का इस्तेमाल उन्होंने भारत का सबसे बड़ा आदमी बनने के लिए किया और वो बन गए। तो जिंदगी में एक बात याद रख लेना, ये महत्वपूर्ण नहीं है कि आप कितने विद्वान हैं या कितने विद्वान नहीं हैं, आपसे कितनी चीज़ें आती हैं कितनी नहीं आती है। बड़ी बात यह है कि आप आगे बढ़ने के लिए क्या योजना बनाते हैं और उस योजना पर आप किस तरह से काम करते हैं। मान के चलिए कि आपको सिलेक्शन लेना है तो आपने अपने सिलेक्शन के लिए क्या योजना बनाई है। कौन इंटेलिजेंट है इस बात का कोई अर्थ नहीं है, ठीक है। इंटेलिजेंट होना एक बोनस पॉइंट है, वो सहायक हो सकता है, लेकिन सिर्फ मंजिल तक वह नहीं पहुंचा सकता। इसके लिए आपकी प्लानिंग, मान के चलो आपने टाइम टेबल अपना बनाया है कि हम इस टाइम टेबल से पढ़ेंगे, ठीक है, और उस टाइम टेबल से पढ़ते हुए हम आगे तक जाएंगे। तो अपना ख्याल रखिए बहुत सारा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, जय मां Saraswati। Thank you, love you all.